Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, आज के वीडियो में हम लोग तांडव करने वाला है। तो वो तांडव क्या है? तो वो तांडव इंजन से रिलेटेड है। क्या है इंजन से रिलेटेड? तो आज हम लोग इंजन, मतलब पिछले वीडियो में तो हम लोगों ने ये देखा था इंजन क्या है, इंजन कितने प्रकार के होते हैं, और एक प्रैक्टिकल व्यू में देखे थे कि डीजल इंजन कार्य कैसे करता है। लेकिन आज हम लोग देखेंगे 4 स्ट्रोक इंजन कार्य कैसे करता है, उसका वर्किंग प्रिंसिपल देखेंगे, वो भी खतरनाक वाली फील लेके। ओके, तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि इंजन क्या है। तो इंजन हम देखिए बार बार बताते हैं कि इंजन एक ऐसा डिवाइस है जो केमिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी को क्या करता है, केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है हीट एनर्जी में, और हीट एनर्जी कन्वर्ट होता है किसमें, मैकेनिकल एनर्जी में। ओके, तो ये तो हम बताते बताते थक गए हैं, आप लोग समझ गए हैं। लेकिन आज का जो वीडियो है वो एकदम खतरनाक है, ये सब जादू है, ये सब अभी मत देखिए, जब टाइम आएगा तब दिखाएंगे। लेकिन आप लोगों को हम बता दें कि ये क्लास दिल्ली पुलिस ड्राइवर या कोई भी police driver, Bihar police driver जिसमें इंटरव्यू में पूछा जाता है, कहीं भी पुलिस ड्राइवर का, पुलिस ड्राइवर का इंटरव्यू हो या रिटन एग्जाम हो, उसके लिए एकदम ये जो वीडियो है ये खतरनाक होगा। क्यों? क्योंकि ये बेसिक है 4 स्ट्रोक इंजन का वर्किंग प्रिंसिपल। और एक बात और आप लोगों को हम बता दें कि ऐसा जो इंजन का जो डिटेल है वो अभी तक ड्राइवर के इतिहास में कोई नहीं दिया होगा। हाँ, पढ़ाते हैं, ये नहीं बोल रहे हैं कि ये गलत पढ़ाते हैं, सही पढ़ाते हैं, लेकिन ये वाला जो खतरनाक तांडव आज होने वाला है वो तांडव कहीं नहीं हुआ है। तो सबसे पहले जो दिल्ली पुलिस ड्राइवर में टीपीपी क्या कंसेप्ट है, इजकल टू एस, ये क्या है? तो हम लोग क्या करते हैं, पहले थ्योरी पढ़ाते हैं, उसके बाद क्या करते हैं प्रैक्टिकल, यानी कि थ्योरी को प्रैक्टिकल, जैसे इंजन क्या है ये बताते हैं, उसके बाद ये बताएंगे वीडियो के माध्यम से इंजन चलता कैसे, वो भी वीडियो के माध्यम से समझाएंगे। जे देखिए इंजन ऐसे चलता है, उसके थ्री डी व्यू देख के ये देखेंगे कि ये इंजन वर्क कैसे करता है। उसके बाद ये भी देखना होगा ना कि प्रैक्टिस यानी क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो ये तीसरा पी है, उससे प्रैक्टिस समझा जाता है। ओके, तो अगर ये तीनों कर लीजिएगा, यानी टीपीपी कॉन्सेप्ट कर लीजिएगा, इजकल टू एस, यानी कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ओके, तो आज हम लोग इस वीडियो में टीपी यानी कि थ्योरी भी देखेंगे और प्रैक्टिकल भी देखेंगे, और प्रैक्टिस कहाँ देखेंगे तो वो टेस्ट सीरीज जो अपना चल रहा है वहाँ देखेंगे। ओके, और इजकल टू एस ले लेना है, यानी सिलेक्शन ले लेना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इंजन क्या है ये समझ गए। अब उसके बाद जैसे इंजन के टाइप्स समझिए। सबसे पहले इंजन फ्यूल के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पेट्रोल इंजन, एकदम समझते जाइएगा। ओके, उसके बाद दूसरा होता है क्या, क्या क्या होता है, डीजल इंजन। ओके, अब एक तीसरा भी आ गया है कि सीएनजी, जो गैस से चलता है, वो वो पेट्रोल के अंदर ही आ जाता है, क्योंकि अमेरिका वगैरह में जो पेट्रोल इंजन रहता है उसको गैसोलीन इंजन बोलते हैं, इसलिए उसको भी इसी के श्रेणी में डाल देते हैं। ओके, केवल फ्यूल चेंज हो जाता है, यहाँ पेट्रोल यूज होता है, वहाँ सीएनजी गैस यूज हो जाता है। ओके, तो और उसके बाद ये पेट्रोल इंजन भी जो वर्क करता है दो प्रोसेस पे, कौन कौन सा? एक है जो टू स्ट्रोक इंजन, जो कि पहले राजदूत वगैरह आता था टू स्ट्रोक इंजन, जो बंद हो गया। आ एक है 4 स्ट्रोक इंजन पे। ये स्ट्रोक क्या है, इंजन क्या है, ये सब हम बताएंगे, बस थोड़ा धैर्य रखिए। ओके, तो उसके बाद 4 स्ट्रोक, जो अभी जितना भी इंजन आ रही है वो 4 स्ट्रोक इंजन पे वर्क करते हैं। उसी तरह डीजल इंजन भी सेम, पहले के ज़माना में जो गाड़ी आता था वो टू स्ट्रोक इंजन, और उसके बाद एक क्या 4 स्ट्रोक इंजन, यानी कि दो, पहले तो इंजन दो प्रकार के, petrol engine, diesel engine. Petrol engine दो, दो जो साइकिल है, साइकिल पर वर्क करते हैं, कौन कौन सा? टू स्ट्रोक इंजन पे और 4 स्ट्रोक इंजन पे। और डीजल भी सेम है, टू स्ट्रोक इंजन पे और 4 स्ट्रोक इंजन पे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो ये समझ गए टाइप्स। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे कि 4 स्ट्रोक इंजन का वर्किंग प्रिंसिपल, यानी कि कार्य पद्धति किसका, 4 स्ट्रोक इंजन का। क्योंकि टू स्ट्रोक क्यों नहीं देखेंगे, कि क्योंकि टू स्ट्रोक इंजन है वो बंद हो गया है। तो देखते हैं आज, देखिए सबसे पहले स्ट्रोक क्या है, तो ये समझ लीजिए कि एक इंजन लीजिए, ये इंजन रहा, एक मिनट, हाँ देखिए इंजन है, इंजन के अंदर ये सिलेंडर है, सिलेंडर है ना जी, तो सिलेंडर है तो यहाँ पे स्ट्रोक क्या है, तो ये पिस्टन है, पिस्टन यहाँ से यहाँ तक की दूरी तय करता है ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रोक बोलते हैं। तो ये 4 स्ट्रोक नाम क्यों रखा गया? 4 स्ट्रोक नाम इसलिए रखा गया क्योंकि जो एक साइकिल है, जैसे आप लोगों को हम टेस्ट सीरीज में बताए थे कि ये पेट्रोल इंजन किस पे कार्य करता है, ऑटो साइकिल पर, यानी कि एक साइकिल जो होता है जो चार बार जो पिस्टन है ना ऊपर नीचे कर करता है ना, ये देखिए चार बार ऊपर नीचे करता है तब जाके एक साइकिल पूरा होता है, और फिर वही जो प्रोसेस है बार बार दोहराते रहता है, वो कारण है इंजन चलता है। वो सब हम देखेंगे, बस कुछ टाइम हमारे साथ दे दीजिए इस वीडियो में, उसके बाद बताए ना इंजन आपके खून में समा जाएगा, रोज रोड पे नाचने लगिएगा ये क्लास देखने के बाद। ओके, तो देखते हैं क्या है। तो सबसे पहले ये देख लीजिए कि टॉप डेड सेंटर और बॉटम डेड सेंटर, ये दोनों जो ऊपर टॉप डेड सेंटर क्या है, तो ये यहाँ से देखिए सबसे पहले टीडीसी जिसको बोलते हैं, यानी कि जो पिस्टन है जो मैक्सिमम यहाँ तक जा सकता है, और बीडीसी जो मिनिमम है यहाँ तक, इससे नीचे नहीं आएगा और इससे ऊपर नहीं जाएगा। उसके बाद आपके, आप लोगों को मन में एक ख्याल आएगा कि सर ये बताइए कि बीच में जो गैप रहता है उसको क्या बोलते हैं, ये टीडीसी के ऊपर, तो इसको बोलते हैं क्लियरेंस। क्या बोलते हैं? क्लियरेंस। ओके, उसके बाद और एक चीज़ आप लोगों का ख्याल आ रहा होगा मन में, और वो ख्याल आना जरूरी भी है। क्या है वो ख्याल? तो ये देखते हैं कि सबसे पहले सीसी क्या है। बहुत मतलब ऐसे जो लोग डरा डर जाते हैं सीसी के नाम सुन के, जे अरे यार इतना सीसी का वाहन है, गाड़ी है, जे इतना तोप गाड़ी है। तो देखते हैं पहले सीसी क्या है। तो सीसी का जो फुल फॉर्म होता है cubic centimetre. What is cubic centimetre? तो क्यूबिक सेंटीमीटर क्या है ये आप लोगों के मन में हमेशा रहता है। जैसे फर, जैसे सीसी क्या है ये तो फुल फॉर्म जान लिए क्यूबिक सेंटीमीटर, लेकिन ये होता क्या है तो ये देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहले मान लीजिए ये आ, मतलब ऐसा लग रहा होगा कि ये क्या है, ये स्क्वायर है, तो ये स्क्वायर नहीं है, ये क्या है, ये एक सिलेंडर है। सिलेंडर का जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है, यानी कि सिलेंडर का जो आयतन होता है, वॉल्यूम होता है, वो क्या होता है, pi by four D square H. Okay, तो डी स्क्वायर एच यानी कि मान लीजिए ये सेंटीमीटर में मेजर किया जाता है, यानी कि अगर ये सिलेंडर है, देखिए ये सिलेंडर है, तो ये सिलेंडर का क्या होगा, डायमीटर भी गोलाकार है तो होगा, उसके बाद इसका हाइट भी होगा जिसको लेंथ भी बोल सकते हैं। तो सेम उसी तरह जो वॉल्यूम होता है pi by four D square H, तो फिर क्या होगा, डी स्क्वायर यानी कि सेंटीमीटर का स्क्वायर, क्या सेंटीमीटर का स्क्वायर इनटू एच यानी कि सेंटीमीटर। ओहो हो, ये क्या बोल दिए, तो देखिए सबसे पहले देखते हैं, यानी volume is equal to D square, जो डी स्क्वायर रहता है यानी कि सेंटीमीटर का स्क्वायर इंटू हाइट यानी कि सेंटीमीटर, तो ये क्या होगा, सेंटीमीटर का क्यू हो गया। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्यूबिक सेंटीमीटर। यही है, ये कोई मतलब लोग इतना डरा देते हैं जैसे सीसी क्या है, सीसी क्या है, तो वो क्यूबिक सेंटीमीटर यानी कि सिलेंडर के अंदर का जो वॉल्यूम रहता है उसी को सीसी में मेजर किया जाता है। जो दहन का जो प्रोसेस होता है उसी को सीसी में मेजर किया जाता है। ओके, तो यही है क्यूबिक सेंटीमीटर। कोई अगर मान लीजिए जे लोग बोलते हैं कि जो ज़्यादा सीसी का गाड़ी रहता है वो फ्यूल ज़्यादा लेता है, क्यों क्यों नहीं लेगा भाई? अगर इसका वॉल्यूम यानी कि ए, जो आयतन है वो बढ़ाइएगा, अगर मान लीजिए 120 सीसी का इतना बड़ा है, 125 सीसी का, और 150 सीसी का इतना हो जाएगा, तो इसमें जो फ्यूल जाएगा वो ज़्यादा जाएगा ना, तो फ्यूल क्या ज़्यादा खपत होगी ना, इसलिए सीसी बढ़ने से क्या होता है, फ्यूल ज़्यादा लगता है। ओके, तो ये हो गया अपना सीसी हो गया। उसके बाद एक और मन में ख्याल आता होगा, सर ये तो बताइए कंप्रेसर रेशियो क्या है, तो ये कुछ नहीं है, ये भी लोग हवा बना देते हैं। टोटल वॉल्यूम यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल वॉल्यूम रहता है उसको we one बोलते हैं। ओके, जो बीडीसी से टीडीसी तक की वॉल्यूम रहता है। उसके बाद क्लियरेंस वॉल्यूम, क्लियरेंस वॉल्यूम जो टीडीसी के ऊपर जो क्लियरेंस रहता है और वो क्यों दिया जाता है, वो जो पावर स्ट्रोक देखेंगे ना उसमें हम लोग डिटेल में देखेंगे, इसके लिए आप लोगों को टेंशन लेने की कोनो ज़रूरत नहीं है। ओके, तो देखते हैं, तो ये क्लियरेंस वॉल्यूम और total total volume ratio clearance volume जो कंप्रेसर रेशियो कहलाता है। ओके, तो ये कंप्रेसर रेशियो और सीसी भी समझ गए, और स्वेप्ट वॉल्यूम है उसी जो सीसी रहता है उसी को कहते हैं, क्योंकि स्वेप्ट वॉल्यूम देखिए यही स्वेप्ट वॉल्यूम हुआ ना, जहां पर क्या होगा जो पिस्टन है टीडीसी से वीडीसी जाएगा, यानी कि जिस चैम्बर में दहन का प्रोसेस होता है। चलिए फोर स्ट्रोक का जो वर्किंग प्रिंसिपल है उस पर हम लोग आ जा रहे हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे ऐसा कि उसमें डीजल इंजन भी कवर हो जाए और पेट्रोल इंजन कैसे होगा कवर, वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले जो 4 स्ट्रोक है वो चार, चार प्रोसेस में पूरा होता है। प्रोसेस मतलब क्या क्या प्रोसेस है वो देखते हैं। तो प्रोसेस वन है जो सक्शन स्ट्रोक, जिसमें सक्शन स्ट्रोक में क्या होता है, सक करता है। कैसे सक करता है बता रहे हैं, बस दो एक सेकेंड रुक जाइए। और उस, उसके बाद क्या है, कंप्रेसर, जिसमें कंप्रेस करता है। और पावर मतलब जिसमें जो इंजन क्यों लगाते हैं, किस पर्पज से, पावर के लिए। यानी कि हमको क्या चाहिए, पावर। पावर क्या है, torque into omega, torque into omega. Okay, तो पावर हमें क्यों चाहिए, क्योंकि देखिए कोई भी वाहन इस पे वर्क करती है, टॉर्क इनटू ओमेगा। ओमेगा क्यों, टॉर्क मतलब लोड और ओमेगा मतलब स्पीड। ओके, इस पे हम डिटेल में चर्चा करेंगे, रुकिए, इसको, इसको लास्ट में लेंगे, पहले ये सब तो देख ले। एग्जॉस्ट स्ट्रोक मतलब कि जो जलने दहन का प्रक्रिया होता है, दहन होता है तो उसके बाद उसमें धुआं भी निकलता है ना, तो धुआं जो एग्जॉस्ट वो आउटलेट वाल्व के थ्रू सिलेंसर के माध्यम से जो बाहर धुआं निकलता है वो इस प्रोसेस में होता है। उसके बाद, उसके बाद देख लीजिए फिर ये प्रोसेस शुरू हो जाता है, फिर से सक्शन होगा, फिर कंप्रेसर होगा, फिर पावर होगा, फिर एग्जॉस्ट होगा, फिर मतलब यही प्रोसेस बार बार दोहराते रहता है, फिर वही हो जाएगा, सक्शन होगा, कंप्रेसर होगा, पावर होगा और एग्जॉस्ट होगा। ओके, उसके बाद देखते हैं, तो सबसे पहले देखते हैं सक्शन स्ट्रोक क्या है। तो सक्शन स्ट्रोक क्या है, सबसे पहले हम लोग एक प्यारा सा मतलब इंजन वाला बना लेते हैं। क्या है इंजन, ये देखिए इंजन है, और ये इंजन मतलब सिलेंडर है, और यहाँ पे क्या लगा रहता है, ए, इस यहाँ पे क्या लगा रहेगा, इनलेट वाल्व, और यहाँ पे क्या लगेगा, आउटलेट वाल्व। इनलेट वाल्व से क्या होता है, अगर पेट्रोल इंजन रहता है तो यहाँ पे क्या आता है, क्या आएगा, तो इसमें केवल ए, ए, पेट्रोल इंजन में एयर और फ्यूल का मिक्सर होके, जिससे कार्बोरेटर मिक्स करता है, उससे यहाँ पे मिक्स होके ए, सक करता है। यानी कि देखिए पिस्टन है जो कहाँ रहता है, पिस्टन रहता है टी डी सी पे, कहाँ पे, टी डी सी पे, और वो सक करके यानी कि नीचे जाता है। नीचे जैसे जैसे वो जाएगा, दूसरा फिगर में देखते हैं, देखिए जैसे जैसे ही, जैसे यहाँ टी डी सी का ब-, मतलब यहाँ तक पिस्टन जाएगा, लेकिन पिस्टन जैसे ही नीचे जाएगा, यहाँ पे मान लीजिए पिस्टन आया तो यहाँ पे इनलेट वाल्व है वो ओपन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ का जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा। किससे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, जो बाहर का प्रेशर है उससे कम हो जाएगा। तो हमेशा क्या होगा, जब प्रेशर कम होगा तो वो सक करेगा, यानी कि यहाँ के जो एयर और फ्यूल का मिक्सर है वो अंदर ले लेगा। अंदर लेगा कहाँ तक, जहाँ तक पिस्टन बीडीसी तक नहीं आएगा तब तक क्या होगा, ए, वो फ्यूल एयर और फ्यूल का मिक्सर सक करते रहेगा, यानी कि अंदर लेते रहेगा। पिस्टन कहाँ आ जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा तब तक। उसके बाद क्या होगा, जब यहाँ तक पिस्टन आ गया तो इनलेट वाल्व क्लोज हो जाएगा।
और इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व रहता है उस, उन, उसका कंट्रोल कौन करता है, तो वो कैम शाफ्ट। वो आगे हम बताएंगे कैम शाफ्ट कैसे कंट्रोल करता है, लेकिन इतना समझ लीजिए कि उसका जो कंट्रोल है वो कैम शाफ्ट करता है। तो यहाँ तक आने के बाद जो इनलेट वाल्व है वो ऐसा मैकेनिज्म तैयार किया जाता है कि अगर पिस्टन बीडीसी तक पहुँच जाए, सबका टाइमिंग रहता है, इसलिए टाइमिंग इंपॉर्टेंट रहता है। और ये विदिन सेकेंड में, यानी कि एक स्ट्रोक पूरा होने में एक बट्टे अस्सी सेकेंड लगता है, समझ रहे हैं ना, एक बट्टे अस्सी सेकेंड लगता है। वही ए, पूरा मतलब साइकिल एक बट्टे अस्सी सेकेंड से भी कम, अगर साइकिल पूरा होने में एक बट्टे बीस सेकेंड लगता है। यानी कि जो चारों स्ट्रोक है ये कितना जल्दी जल्दी होता है, ये ए, suction stroke, compressor stroke, power stroke और एग्जॉस्ट स्ट्रोक, ये चारों स्ट्रोक है जो एक बट्टे बीस सेकेंड में पूरा कंप्लीट हो जाता है, समझ रहे हैं ना। यानी कि इंजन ऐसे एक सेकेंड भी नहीं हुआ, एक सेकेंड का बीसवां भाग में है ये जो चारों वो है जो स्ट्रोक है, जो हाई पावर के इंजन रहता है उसमें कंप्लीट कर लेता है। ओके, तो ये सक्शन में देख लीजिए क्या करता है, सक करता है। लेकिन उसके बाद क्या होगा, जो कंप्रेसर की बारी आती है, यानी कि एयर फ्यूल मिक्स है वो एकदम भर गया, यानी कि पूरा सक कर लिया है। उसके बाद क्या होगा, यहाँ बीडीसी पे ए, क्या है, बीडीसी पे पिस्टन है, ए, लेकिन इसको अब कंप्रेस करेगा, कंप्रेस करेगा, जैसे ही कंप्रेस करता है ना तो ये ऊपर चल चलने लगता है। तो ऊपर मान लीजिए यहाँ टीडीसी तक पहुंचेगा, यहाँ तक आएगा, इतना ही एयर और फ्यूल को लेके एकदम घना आबादी क्षेत्र बना देगा। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा कि एकदम पूरा घन घन घना घन घना घन हो जाएगा। जैसे देखते हैं ना घनी आबादी क्षेत्र जहाँ आदमी पे आदमी रहता है, उस तरह कंप्रेस कर देगा। तो यहाँ पर टेम्परेचर भी ज़्यादा हो जाता है और प्रेशर भी ज़्यादा हो जाता है। ओके, यानी कि टेम्परेचर और प्रेशर दोनों बढ़ जाता है। यहाँ टीडीसी पर आने के बाद यहाँ का माहौल क्या होता है, गर्म हो जाता है। जैसे ही माहौल गर्म होता है ना, तो अब आ गए मामा का बारी। वो मामा कौन है वो हम लोग देखते हैं। देखिए ये रहा, मान लीजिए पेट्रोल इंजन पे ही अभी वर्क स्पार्क प्लग रहता है, यहाँ का माहौल गर्म है, पिस्टन टीडीसी पे मतलब पहुंचा हुआ है और नीचे बीडीसी पे कुछ नहीं है, मतलब पिस्टन यहाँ और यहाँ पे एकदम माहौल गर्म है। उसके बाद यहाँ पे बारी आती है, जैसे महाभारत हुआ था, महाभारत क्यों हुआ था, शकुनी मामा के कारण ना, वही ना जाके एकदम माहौल गर्म था, चिंगारी पे चिंगारी दे रहे थे, उस सेम उसी तरह शकुनी मामा स्पार्क प्लग को समझ लीजिए। यहाँ पे माहौल खुद गर्म है और ससुरा जो स्पार्क प्लग है वो आके चिंगारी मार दिया। जैसे ही चिंगारी एक मारा ना, यहाँ पे कंबशन शुरू हो जाएगा। कंबशन जैसे ही शुरू होगा, इसलिए, और ये जो क्लियरेंस बोल रहे थे, इतना क्लियरेंस क्यों दिया जाता है, तो इसी के लिए दिया जाता है कि थोड़ा मतलब चिंगारी मारे, ताकि अगर मान लीजिए टीडीसी पर पिस्टन है जो पूरा ऊपर ठक करेगा, अरे भाई ठक नाम का कोई चीज़ है, ठक नहीं करेगा, यहाँ पे क्लियरेंस रहता है। यही क्लियरेंस के कारण है कि इसमें आग लगता है। सिंपल देसी भाषा में समझिए, अगर ये इतना गैप न रहेगा, अगर आग लगने के लिए थोड़ा गैप चाहिए ना, तो यही गैप न रहेगा तो आग कैसे लगेगा। तो वही बात है, यहाँ पे जो आग लगने के लिए क्लियरेंस दिया जाता है उसको क्लियरेंस मतलब वॉल्यूम बोलते हैं, ओके। और इतना दूर में ही कंप्रेसर होता है जो we one जिसको बोलते हैं, we to ये होता है जिसको क्लियरेंस वॉल्यूम बोलते हैं। लेकिन एक बात समझ लीजिए, जैसे ही चिंगारी मामा अपना काम दिखाए, मामा का काम क्या था, यहाँ पे चिंगारी मार देना, और माहौल गर्म था, एक बार कस के आग लगता है, आग जैसे ही लगता है कस के जो ये टीडीसी से पिस्टन है नीचे बीडीसी पे आ जाता है, यानी कि हा-, हाई प्रेशर और प्रेशर कस के मारता है, यहाँ पे हाई फोर्स लगता है, हाई फोर्स जैसे ही लगता है पिस्टन कहाँ नीचे आ जाता है बीडीसी पे। और यही प्रोसेस बार बार दोहराते रहता है। यानी कि और एक बात और समझ लीजिए, उसके बाद आप ये बोलिएगा सर कोई आ-, आदमी जाके सक्शन और कंप्रेसर करवाता है क्या? नहीं, आदमी जाके सक्शन और कंप्रेसर नहीं करवाता है। वहाँ पे क्या होता है कि पावर मिलता है ना, पावर इतना जोर से मिलता है कि वही एग्जॉस्ट भी करवा देगा, सक्शन भी करवा देगा और कंप्रेसर। एग्जॉस्ट क्या है, जैसे जैसे बीडीसी पे पिस्टन आएगा ना, बीडीसी पे पिस्टन आए, ए, ए, पावर के बाद मिलेगा, उसके बाद फिर टॉप डेड सेंटर पे जाना चाहेगा, तो टॉप डेड सेंटर पे जाना चाहेगा तो यहाँ पे बहुत सारे जैसे पावर मिल जाएगा, धुआँ आ जाएगा, तो धुआँ निकलना भी चाहिए ना, तो धुआँ निकलने के लिए आउटलेट वाल्व रहता है, आउटलेट वाल्व के थ्रू या सिलेंसर रहता है, सिलेंसर के बाहर धुआँ निकाला जाता है, और ये जो धुआँ रहता है ये हाई टेम्परेचर पे रहता है, वही कारण सिलेंसर गर्म मतलब गर्म धुआँ निकलता है, ओके। और वो पिस्टन कहाँ जाता है एग्जॉस्ट वाला में, फिर कहाँ जाएगा, फिर कहाँ जाएगा, फिर बीडीसी से टीडीसी। फिर से समझिए, जैसे जैसे ही हम लोगों को क्या पावर मिला, पावर मिला तो पिस्टन टीडीसी से बीडीसी पे आएगा, टीडीसी से बीडीसी पे आएगा, लेकिन जैसे ही बीडीसी पे थोड़ा टेम्परेचर और प्रेशर कम गया, टेम्परेचर और प्रेशर कम गया तो उसके बाद क्या होगा, जो यहाँ पे ये एग्जॉस्ट बल्ब है वो ओपन हो जाता है। वो किसके कारण, कैम शाफ्ट के कारण होता है, उसका एक टाइमिंग रहता है। इन जो इनलेट बल्ब और एग्जॉस्ट बल्ब जब मन करे तब ओपन हो जाए और क्लोज हो जाए, वैसा नहीं। इनलेट बल्ब कब ओपन होगा, जब सक्शन होगा, यानी कि जो प्रोसेस वन होगा तब होगा। और उसके बाद जो एग्जॉस्ट कब होगा, तो एग्जॉस्ट होगा कब, जब आपका क्या हो जाएगा, धुआँ आ जाएगा, और जो पावर का जो टेम्परेचर और प्रेशर कम हो जाएगा, उसके बाद क्या होगा, एग्जॉस्ट ओपन होगा और पिस्टन है जो ऊपर जाएगा, और ऊपर जैसे जैसे जाएगा, जैसे जैसे जाएगा, ये सब ऊपर जाएगा और इसके माध्यम से सिलेंसर के माध्यम से बाहर निकल जाएगा। लेकिन समझिए फिर से, एग्जॉस्ट होके क्या होगा, पिस्टन ऊपर बीडीसी से टीडीसी पे चला जाएगा। कहाँ, बीडीसी से टीडीसी पे चला जाएगा। तो फिर यहाँ पूरा एकदम धुआँ एग्जॉस्ट मतलब सिलेंसर के माध्यम से बाहर आ जाएगा। फिर से यहाँ पे प्रोसेस वन शुरू हो जाएगा। इसके बाद क्या है प्रोसेस वन, तो इनलेट वाल्व, यानी कि जो ये अपना काम है, ये जैसे ही ये सब धुआं निकल गया, एग्जॉस्ट बल्ब है वो क्लोज हो जाएगा और इनलेट बल्ब ओपन होगा, और वो क्या होगा, धीरे धीरे नीचे आएगा और वो सक करेगा, यानी सक्शन होगा। और सक्शन के बाद फिर क्या होगा, कंप्रेसर होगा, कंप्रेसर के बाद फिर पावर, और फिर पावर के बाद एग्जॉस्ट, और एग्जॉस्ट के बाद फिर, यानी कि ऐसा समझ लीजिए, पहले तो सक्शन होगा, फिर कंप्रेसर होगा, फिर पावर होगा, और फिर क्या होगा, फिर एग्जॉस्ट होगा, उसके बाद फिर ये हो जाएगा यानी सक्शन होगा, फिर कंप्रेसर होगा, फिर पा, पावर मिलेगा, फिर एग्जॉस्ट होगा। और यही प्रोसेस बार बार चलते रहता है, इसलिए इसको हम लोग साइकिल बोलते हैं। यानी कि इंजन जो वर्क करता है साइकिल पर, जैसे पेट्रोल इंजन है वो ऑटो साइकिल पर। ऑटो साइकिल क्यों? क्योंकि जो पेट्रोल इंजन का आविष्कार कौन किए थे, तो आविष्कार किए थे, खोज न मत बोलिएगा, जो आविष्कार हुआ था वो कौन किए थे, खोज मतलब खोज और आविष्कार में अंतर हम बताए हैं, जो फर्स्ट वीडियो है उसमें हम यही बताए हैं। मतलब खोज मतलब जो कोई गुम गया उसको खोजना होता है, आविष्कार मतलब नया नवेला तरीके से उसको बनाना होता है। ओके, तो ऑटो निकलस साहब ने किए थे, तो इसलिए ऑटो साइकिल इसको बोलता है। वही डीजल इंजन का आविष्कार डीजल साहब किए थे, इसलिए इसको डीजल साइकिल पे वर्क करता है। लेकिन एक बात आप लोगों के मन में ध्यान आता होगा, सर ये ये बताइए, सबसे पहले जो पावर है, जैसे पावर पावर तक पहुंचाने के लिए सक्शन कौन करवाता है, कंप्रेशन कौन करवाता है? तो मान लीजिए चार एक ही सिलेंडर को चार बार हम बनाते हैं, जिसमें एक में क्या होता है सक्शन होता है, एक में कंप्रेसर होता है, एक में पावर मिलता है, एक में एग्जॉस्ट मिलता है। एक ही सिलेंडर, ये चारों सिलेंडर अलग अलग मत समझ लीजिएगा, समझे? तो मान लीजिए इस सक्शन कौन करवाता है, कंप्रेसर कौन करवाता है और एग्जॉस्ट कौन करवाता है। तो आप लोगों को हम बता दें कि पावर स्ट्रोक में इतना एनर्जी मिल जाता है ना, जो ये तीनों चीज़ करवा देता है, यानी कि एग्जॉस्ट भी करवा देगा, जैसे पावर के बाद कौन सा होगा, एग्जॉस्ट होगा, उसके बाद सक्शन भी करवा देगा और कंप्रेसर भी करवा देगा। ओके, और उसके बाद क्या होगा कि फिर पावर मिल जाएगा, यानी कि ये तीन प्रोसेस तो पावर लेने के लिए करते हैं, और पावर में इतना एनर्जी मिल जाता है कि एग्जॉस्ट भी करवाएगा, सक्शन भी करवाएगा और कंप्रेसर। मतलब देसी भाषा में समझ लीजिए, जे बोलता है ना जे, ए, ए, कोई भी लड़का को, जे ए लड़का जे एक तबड़ाक मारेंगे ना तो तू तीन बार नाच के गिरेगा, तो सेम प्रोसेस है। यानी कि एक तमाचा जो वो कौन मारता है, वो पावर स्ट्रोक में मिल जाता है पिस्टन को, और वही एक तमाचा से वो तीन बार नचा देता है, किसको किसको, ये इसका एग्जॉस्ट भी करवा देता है, कंप्रेसर भी करवा देता है और सक्शन भी करवा देता है। यानी कि एक एक तबराक तबराक में क्या बार नचाता है, तीन बार जाके नचाता है पिस्टन को, यानी कि एग्जॉस्ट, सक्शन और कंप्रेसर। और एक बात और आप लोगों के मन में आ रहा होगा, एक डाउट, बड़ा सा डाउट होगा, और ये डाउट आना भी चाहिए। सर एक बात बताइए, कभी-कभी कोई छोटा सा बच्चा भी बुलेट अगर स्टार्ट करता है तो वो जल्दी हो जाता है, लेकिन हम किक, मान लीजिए पुराना बुलेट है उसमें किक मारना है, किक मारते हैं तो हम दो बार तीन बार किक मारते हैं तब जाके स्टार्ट होता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है संयोग बस कि कोई बच्चा आता है और एक बार किक मारता है और बुलेट स्टार्ट हो जाता है। क्यों? बच्चा मतलब ये नहीं छोटा बच्चा समझ लीजिएगा, पंद्रह सोलह साल का रहेगा, और वहाँ पे पंद्रह सोलह साल का जो लौंडा है उसमें और पच्चीस साल के आदमी है उनमें कंपेयर कर रहे हैं, तो क्या होगा, मान लीजिए चौदह साल का बंदा है वो आया और मार दिया, एक किक में ही स्टार्ट हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि देखिए जैसे ही किक मारा वो कंप्रेसर हो चु जैसे सक्शन हो चुका था, कंप्रेसर हुआ और वो पावर स्ट्रोक तक पहुंचा दिया। पावर स्ट्रोक तक पहुंचा, जैसे ही पावर स्ट्रोक तक पहुंचा वो अपने आप इंजन स्टार्ट हो जाता है। लेकिन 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 अगर मान लीजिए आप 25 साल के हैं, आप गए और वो बंद हो गया, ये तो नहीं ना बंद करिएगा कि नहीं नहीं ये तो एक बट्टे बीस सेकेंड में चारों प्रोसेस हो जाता है, तो आप कैसे समझिएगा कि हम इंजन बंद कर रहे हैं तो वो एग्जॉस्ट पे होगा। एग्जॉस्ट पे नहीं रहता है, वो, वो लक होता है जो कहाँ रहना चाहिए, कभी सक्शन पर होगा, कभी कंप्रेसर पे होगा, कभी पावर पे होगा, कभी एग्जॉस्ट पे होगा। मान लीजिए एग्जॉस्ट पे आके इंजन क्या है जो रुक गया, किस पे? एग्जॉस्ट पे। कौन कौन सा है? जैसे सक्शन हो गया, पावर हो गया, कंप्रेसर हो गया, एग्जॉस्ट हो गया। एग्जॉस्ट पे आके इंजन बंद हो गया। अगर कोई बंदा को जाके वहाँ स्टार्ट करना है तो उसको जैसे देखिए गलती लिखा गया ना, पहले कंप्रेसर होगा, पावर होगा, उसके बाद एग्जॉस्ट होगा। मान लीजिए कोई एग्जॉस्ट पे आके इंजन रुका हुआ है, कोई बंदा को गाड़ी स्टार्ट करना है तो एग्जॉस्ट से पहले सक्शन करवाएगा, उसके बाद कंप्रेसर होगा, उसके बाद पावर मिलेगा, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट होगा। ओके, किक मारने के क्रम में तो ये क्या होता है जो थोड़ा टाइम लगेगा, एक बार किक नहीं, एक बार मारने पे स्टार्ट नहीं होगा, लेकिन दूसरा बार में हो जाएगा। लेकिन वही कंप्रेसर पे रहेगा तो कंप्रेस होके तुरंत हो जाता है। तो इसलिए कभी-कभी क्या होता है कि दो बार किक मारने की ज़रूरत होती है और कभी-कभी एक बार किक मारने की ज़रूरत होती है। ओके, और उसके बाद ये मेंटेन कॉल करता है तो ये फ्लाई व्हील, फ्लाई व्हील पे एक स्पेशल क्लास हम लाएंगे, इसके लिए आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो एनर्जी स्टोर है पावर से, वो फ्लाई व्हील कैसे करती है और वो एनर्जी स्टोर करके सक्शन में कैसे देती है, कंप्रेसर और एग्जॉस्ट में कैसे देती है। ओके, तो इस पे एक स्पेशल वीडियो लाएंगे। तो ये समझ गए होंगे जो 4 स्ट्रोक जो वर्किंग प्रिंसिपल है मतलब उसका। लेकिन ये हम लोग पेट्रोल इंजन का, डीजल इंजन में कुछ नहीं होता है, यहाँ पे हवा में आग लगाया जाता है, यानी कि सक्शन में हवा लिया जाता है, हवा को कंप्रेस किया जाता है और जैसे ही हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर हवा पहुंच जाता है तो वहाँ पे ए, क्या होता है कि फ्यूल इंजेक्टर जो नोजल है वो लगा रहता है, नोजल स्प्रे कर देता है ना, तो इतना टेम्परेचर और प्रेशर रहता है कि वहाँ पे अपने आप जलने लगता है। लेकिन एक बात जो इम्पोर्टेंट है, जो इस सर ये बताइए कि जो पेट्रोल है ज़्यादा जलने वाला है, फिर भी उसमें स्पार्क प्लग लगाया जाता है, लेकिन डीजल है वो कम जलने वाला रहता है, उसमें स्पार्क प्लग के बिना ही वो जल जाता है, आखिर कैसे? और ये जो क्वेश्चन है ये अच्छे अच्छे जो टीचर है उनसे पूछ दीजिएगा नहीं बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि ये समझे ही नहीं। देखिए पेट्रोल इंजन एकदम छोटा छोटा बनाया जाता है, जिसको मल्टी सिलेंडर बोलते हैं। ओके, और वही डीजल इंजन है जो बड़ा बनाया जाता है, इसका लेंथ ज़्यादा रहता है, लेंथ ज़्यादा रहता है, जो इसका जो लेंथ है अगर ज़्यादा कंप्रेस कीजिएगा ऊपर तो इसमें टेम्परेचर भी बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पे जो पेट्रोल है यहाँ पे छोटा छोटा बनाया जाता है, लेंथ कम रहता है, तो इतना लेंथ का मतलब तय किया जाता है। देखिए इसलिए सीसी इम्पोर्टेंट रहता है। सीसी के अगर मतलब ये लेंथ अगर इधर उधर हुआ ना तो वो इंजन मतलब गाड़ी ही इंजन अगर कोई गाड़ी कोई इंजन का लॉन्च हो रहा है उसका सीसी खराब है, यानी का जो इसका जो रेशियो है एल और डी का वो अगर ख़राब है, कंप्रेसर रेशियो अगर ख़राब है जो we one और we to देखे थे, तो क्या होगा, इंजन ही वो ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगा क्योंकि सीरीज कट जाता है। ओके, तो इसका इंजन छोटा है, पेट्रोल इंजन का क्यों बनाया जाता है, ताकि उसको इतना टेम्परेचर पर न ले जाया जाए कि अपने आप वो जल उठे। उसको जलाने के लिए क्या स्पार्क प्लग दिया जाता है, लेकिन इसका जो लंबाई है वो ज़्यादा रखा जाता है डीजल इंजन में। तो वो कारण क्या होता है जो इसमें टेम्परेचर सेल्फ इग्निशन जो डीजल का टेम्परेचर रहता है वहाँ तक पहुँचा देता है। और सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर उसे बोलते हैं जिसपे जो फ्यूल है अपने आप जलना स्टार्ट हो जाता है। तो उस टेम्परेचर पर पहुँचाने के बाद यहाँ फ्यूल को स्प्रे किया जाता है ताकि अपने आप जल जाए। लेकिन एक चीज़ और हम आप लोगों को बता दें कि पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन में आप लोग बेसिक अंतर देखेंगे। पेट्रोल इंजन में नॉकिंग का प्रॉब्लम के लिए छोटा छोटा सिलेंडर दिया जाता है। नॉकिंग क्या है वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझाएंगे, लेकिन अभी इतना समझ लीजिए कि पेट्रोल इंजन में हमें हाई स्पीड के लिए चाहिए, यानी कि टॉर्क पावर is equal to, देखिए power is equal to torque into omega. Torque into omega कहने का मतलब टॉर्क मीन्स लोड हो गया और ओमेगा मतलब स्पीड हो गया, स्पीड। तो टॉर्क हमें लोड ज़्यादा भारी वाहन जैसे ट्रक हो गया, ट्रक में क्या करते हैं हमें स्पीड नहीं चाहिए, एक जगह से दूसरे जगह क्या ज़्यादा से ज़्यादा लोड ले जाए, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा सामान ले जाए। लेकिन वही फरारी समझ लीजिए, फरारी में क्या होगा कि ए, क्या होगा हाई स्पीड में, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जो हाई स्पीड में गाड़ी रहना चाहिए, मतलब एक घंटा के सफ़र आधा घंटा में हो जाना चाहिए, इतना हाई स्पीड चाहिए। तो इसलिए इस पर्पज़ से जो पेट्रोल इंजन है वो स्पीड के पर्पज़ से बनाया गया, लेकिन डीजल इंजन है वो सामान ढोने के पर्पज़ से बनाया गया। दोनों का पर्पस अलग अलग है। इंटरव्यू में अगर ये सब बता दीजिएगा ना तो हम गारंटी देते हैं कि जो सामने वाला इंटरव्यूअर रहेगा वो गोद में बैठा के बोलेगा जो चलिए आपको जॉब हम दे के ही मानिएगा। आप बोलिएगा रुको सर जो हम अभी थोड़ा और मतलब आ, सुनो तो पूरा बात, लेकिन बोले अब नहीं सुनना है, अब तुम्हें हम जॉब दे के ही मानेगा मानेंगे। ओके, तो ये सब एकदम ध्यान में रख लीजिएगा, जो इम्पोर्टेंट बात हम आप लोगों को बता रहे हैं। तो क्या होगा, पेट्रोल इंजन हम लोग क्यों यूज करते हैं, हाई स्पीड के लिए, हाई स्पीड के लिए। लेकिन वह डीजल इंजन क्यों, हाई लोड, यानी कि हाई लोड बियर करने के लिए। ओके, तो ये सब ध्यान रखिएगा। और क्यों मतलब, और एक बात और, डीजल इंजन का सिलेंडर बड़ा रहता है, वो कारण उसमें वाइब्रेशन ज़्यादा आता है। यानी डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में बैठिएगा ना तो आपको अंतर दिख जाएगा। क्या अंतर दिखेगा, मान लीजिए एक हज़ार सीसी का, सपोज मान लीजिए एक हज़ार नहीं, एक हज़ार सीसी के डीजल इंजन में बैठ जाइए और एक हज़ार सीसी के पेट्रोल इंजन में बैठ जाइए, तो आप जो कंफर्ट फील कहाँ करेंगे, तो पेट्रोल इंजन में, क्योंकि वहाँ पे वाइब्रेशन कम आता है, वहाँ पे सिलेंडर का संख्या रहता है वो ज़्यादा रहता है, छोटा छोटा संख्या करके ज़्यादा सिलेंडर रहता है। लेकिन डीजल इंजन में क्या रहता है, सिलेंडर की संख्या मान लीजिए वहाँ पे चार सिलेंडर रहेगा तो डीजल इंजन में दो या तीन से ही काम चला देंगे, वो रेशियो देखा जाएगा, उसके बाद उससे काम चला देते हैं। वो कारण है कि जो डीजल इंजन है जो ज़्यादा वाइब्रेट करता है, यानी कि कंपन ज़्यादा करता है और आवाज़ भी ज़्यादा करता है, और पेट्रोल इंजन कम करता है। ओके, तो ये समझ गए होंगे क्या सक्शन, यानी कि ये चारों स्ट्रोक जो प्रोसेस है ये समझ गए होंगे। लेकिन टू स्ट्रोक में क्या होता था, दो ही स्ट्रोक में पूरा हो जाता है, यानी कि जो स्ट्रोक वन और दो में एक ही बार पिस्टन मान लीजिए ऊपर से नीचे आता था ना, तो उसमें कंप्रेसर और कंप्रेसर भी, सक्शन और कंप्रेसर भी करा देता था, और दूसरा स्ट्रोक में वो पावर और एग्जॉस्ट भी ले लेता था। इसलिए वो क्या होता था, टू स्ट्रोक इंजन उसको बोलता है। इस वही इस इंजन को करने के लिए क्या चार स्ट्रोक की आवश्यकता होती है। कितने? चार स्ट्रोक की आवश्यकता होती है। लेकिन जो सबसे अच्छा इंजन है वो four stroke engine. Two stroke engine में क्या होता था, बहुत तरह के मतलब डिसएडवांटेज आते थे। ओके, तो वो सब भी हम देखेंगे, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहले मोटा मोटी हम लोग फिगर देख लेते हैं। फिगर क्या है, ये कंप्रेसर रेशियो समझ गए। उसके बाद इनलेट और आउटलेट ओपनिंग, ये देखिए ये जो इनलेट और आउटलेट ओपनिंग है, ये देखिए ये इस इस तरह ये वाल्व जो है कनेक्ट किया जाता है, ओपनिंग मतलब इस तरह रहता है। ओके, और उसके बाद देखिए ये टीडीसी और वीडीसी है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, स्वेप्ट वॉल्यूम, जिसको ये देखिए ये स्वेप्ट वॉल्यूम टोटल है, जो swept volume is equal to क्या होता है, pi by four D square H, इसी को हम लोग सीसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सीसी बोलते हैं। उसके बाद वर्किंग सक्शन, देखिए कैसे सक कर रहा है, मतलब ये देखिए ये जो एग्जॉस्ट बल्ब है ये क्लोज है, एकदम अपने स्थान पर है, लेकिन इनलेट बल्ब है वो नीचे आ गया है ना, यानी कि स्थान से नीचे आ गया है, सक कर रहा है। ओके, और देखिए कैसे ये ये देखिए कैसे मतलब सक कर रहा है। यहाँ का जो प्रेशर है ना, जो प्रेशर है वो कम हो जाता है, वो कारण यहाँ से है जो वो एयर और फ्यूल का मिक्सर अंदर आ जाता है, और डीजल इंजन में केवल एयर अंदर आता है। ओके, देखिए उसके बाद क्या होता है, कंप्रेसर, यानी कि देखिए ऊपर जाता है, ये कंप्रेस कैसे कर रहा है, ये सबको कंप्रेस कर रहा है। उसके बाद देखिए ये कंप्रेसर स्ट्रोक, यानी कि इसको कंप्रेसर स्ट्रोक बोलते हैं, ऊपर जा रहा है, देखिए ऊपर जा रहा है ना, यहाँ तक जाएगा और रुक जाएगा, जो क्लियरेंस टी डी सी है वहाँ तक, जो कंप्रेसर स्ट्रोक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद मामा अपना काम दिखाते हैं। मामा मतलब कहाँ पेट्रोल इंजन में काम दिखाते हैं, वही जो डीजल इंजन है वहाँ क्या नोजल स्प्रे करता है, यानी कि जैसे बॉडी स्प्रे रहता है ना वैसे स्प्रे किया जाता है। यहाँ देखिए एक बार पावर मिला, ब्लास्ट किया, और यही ब्लास्ट का आवाज़ आती है किसका, यही जो इंजन चलता है तो इसी टाइम जो पावर मिलता है ना उस टाइम जो ब्लास्ट होता है उसी का आवाज़ बाहर निकलता है। ओके, फक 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 फक। ओके, उसके बाद देखिए पावर स्ट्रोक में क्या हुआ, पिस्टन नीचे चला गया, यानी देखिए नीचे चला गया ना एकदम। पहले थ्योरी देखिए उसके बाद प्रैक्टिकल भूल के दिखाइए, बताया ना इस जो क्लास है उसमें तांडव होने वाला था और तांडव हो रहा है। देखिए उसके बाद देखिए एग्जॉस्ट, यानी कि फिर पिस्टन ऊपर आएगा, यानी कि ये एग्जॉस्ट बल्ब देखिए ओपन हो गया ना, पहले सक्शन में ये बल्ब ओपन हुआ, दूसरा में ये बल्ब देखिए ओपन नीचे चला गया ना, यानी कि यहाँ के माध्यम से वो सिलेंसर के माध्यम से बाहर निकल जाएगा। ये सब एकदम क्रिस्टल क्लियर देखिए। ओके, ए, उसके बाद यही है, जैसे एग्जॉस्ट बल्ब ओपन हुआ और ये जो धुआं है ये सब देखिए निकल रहा है ना, सारा निकल जाएगा। उसके बाद फिर से सक्शन शुरू हो जाएगा। देखिए पावर स्ट्रोक में क्रिस्टल क्लियर देखिए कैसे एकदम पावर मिलता है। यहाँ पे देखिए यहाँ बिज, मतलब बिजली डायनेमो लगा के बिजली उत्पन्न किया जाता है। इंजन में भी सेम प्रोसेस रहता है, ऐसा कोई बात नहीं। स्पार्क टाइमिंग, वही जो स्पार्क टाइमिंग, स्पार्क का भी एक टाइमिंग रहता है, ये नहीं कि बार बार स्पार्क मारते हैं। जब पिस्टन कंप्रेसर स्ट्रोक में टीडीसी से हल्का पीछे रहता है ना, एकदम माइनस एकदम पीछे रहता है, हल्का पीछे, तब जाके वो जो मामा है, जो स्पार्क प्लग है, वो अपना काम दिखाते हैं। ओके, तो यही वाल्व कंट्रोल, वाल्व कंट्रोल कौन करता है, तो वाल्व कंट्रोल है जो कैम शाफ्ट करता है। कैसे करता है, तो ये देखिए यहाँ पे जो कैम शाफ्ट लगा रहता है, ये जो ऊपर उठा रहता है, इसका एक टाइमिंग रहता है, जो इस टाइम में ये उठेगा तो इस टाइम में देख दोनों है ना, मान लीजिए इनलेट वाल्व है, यानी कि ये इस पे ऊपर चढ़ गया है, ये देखिए जो हल्का ये उठा हुआ दिख रहा है इस पे चढ़ गया, यानी इनलेट वाल्व ओपन हो गया। और यहाँ देखिए एग्जॉस्ट वाल्व हल्का जो यहाँ पे कैम शाफ्ट कंट्रोल कर रहा है वो नीचे है, यानी कि वो क्लोज है, वो अपना जो स्थिर अवस्था है उसमें है। तो कैम जो वाल्व है उसका कंट्रोल कैम शाफ्ट करता है, वो किससे जुड़ा रहता है, तो क्रैंक शाफ्ट से जुड़ा रहता है। ओके, तो यही है। और इसमें अगर कोई डाउट आ रहा होगा, जैसे इतना बात समझ लीजिए कि जो अपना वर्किंग प्रिंस फोर स्ट्रोक का जो प्रोसेस है वो चार प्रोसेस है, कौन कौन, suction stroke, compressor stroke, power stroke और एग्जॉस्ट स्ट्रोक। ओके, तो ये आप लोग समझ गए ना। तो समझिए कि इंजन का आप जितना भी जो, और इससे भी ज़्यादा अगर नहीं समझे है तो एक वीडियो बनाए हैं डीजल इंजन का working principle, four stroke engine का वर्किंग प्रिंसिपल, उसमें हम ये बताए हैं जो ये सब जलता कैसे है, जैसे ये सब है ना, ये सब जो पावर मिलता है, फ्यूल कैसे अंदर जाता है, जलता कैसे है, ये सब बताए हैं। तो ये सब आप लोग वहाँ जाके देख सकते हैं। ओके, अगर नहीं समझ वो कहाँ मिलेगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट है इंजन पार्ट्स वाला, उसमें मिलेगा आपको, और वहाँ से आप लोग एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। वो वीडियो देखने के बाद आपको इंजन से संबंधित कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ओके, तो आज का जो क्लास है यहीं रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक आवश्यक सूचना है, आप लोग अगर हमारे साथ टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो वो ग्रुप जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर जो भी लेटेस्ट अपडेट होगा वो हम आप लोगों को सेंड करते रहेंगे। ओके, और वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि इतना मेहनत कर रहे हैं तो देख लिए होंगे। अगर इतना समझ में आ गया होगा तो हम पक्का बोल रहे हैं कि आप जहाँ होंगे वहाँ सड़क पे जाके नाचने लगिएगा, क्योंकि ऐसा कोई नहीं बताया, केवल सब क्या किया है थ्योरी थ्योरी पढ़ के आके और आप लोगों को समझा दिया है। लेकिन ऐसा जो प्रैक्टिकल फील है वो कहाँ मिला है, शशि ब्लॉग्स यूट्यूब चैनल पे। तो आप लोगों को क्या करना है, शशि ब्लॉग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।